Hello दोस्तों, welcome back to my channel. दोस्तों आज हम explain करने जा रहे हैं 2019 में आई एक हॉरर ड्रामा थ्रिलर मूवी को, जिसका नाम है डाउन। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। मूवी के शुरुआत में हमें जेनिफर नाम की एक लड़की को दिखाया जाता है जो कि आज ऑफिस में देर रात तक काम कर रही होती है। जेनिफर को अपना काम जल्दी से खत्म करके फ्लाइट से न्यूयॉर्क जाना था, क्योंकि न्यूयॉर्क में जेनिफर अपने एक्स फियांसे से मिलने वाली थी। जेनिफर ऑफिस का काम खत्म करके अपना सामान और कुछ कैंडीज को लेकर यहाँ से निकल जाती है। इसके बाद हमें गाय नाम का एक आदमी दिखाया जाता है जो कि इसी ऑफिस में काम करता है। गाय भी अपने घर पर जाने के लिए जल्दी जल्दी से तैयार हो रहा था। जेनिफर 49 फ्लोर से लिफ्ट के अंदर आती है और गाय 42 फ्लोर से लिफ्ट में आता है। गाय के पास एक वाइन की बोतल होती है जो इसे इसके एक फ्रेंड ने इसे गिफ्ट किया था। लिफ्ट में आते ही गाय जेनिफर से बात करने लगता है, लेकिन जेनिफर गाय से बिना किसी इंटरेस्ट के बात करती है। गाय जेनिफर को लिफ्ट के वॉल पर बने एक ड्राइंग को दिखाता है। जेनिफर इस ड्राइंग को देख ही रही थी कि तभी लिफ्ट में कोई धक्का लगता है, जिसकी वजह से लिफ्ट वहीं पर रुक जाती है। गाय लिफ्ट में मौजूद इमरजेंसी अलार्म बटन्स को प्रेस करता है, लेकिन यहाँ पर कोई भी बटन काम नहीं कर रहा था। गाय लिफ्ट का डोर खोलने की भी कोशिश करता है, लेकिन वो उसे भी नहीं खोल पाता। ये दोनों लिफ्ट में लगे कैमरे में देखकर अपने लिए हेल्प मांगते हैं, लेकिन यहाँ इनकी मदद के लिए कोई भी नहीं होता। ये दोनों अपना फोन चेक करते हैं ताकि ये कॉल करके किसी को अपनी मदद के लिए यहाँ पर बुला सके, लेकिन इनके फोन में नेटवर्क भी नहीं होता। ये दोनों लिफ्ट के अंदर अपनी मदद के लिए खूब चिल्लाते हैं, लेकिन इनकी आवाज सुनने वाला यहाँ पर कोई भी नहीं था। गाय को एक आइडिया आता है कि वो लिफ्ट के ऊपर लगे इमरजेंसी पैनल्स को खोलकर यहाँ से निकल सकते हैं, जिसके बाद जेनिफर गाय के कंधों पर बैठकर इमरजेंसी पैनल को ढूंढने लगती है, लेकिन जेनिफर को वो इमरजेंसी पैनल नहीं मिलता। ये दोनों काफी देर से लिफ्ट के अंदर फंसे थे, इसलिए ये दोनों यहाँ खुद को एक दूसरे से इंट्रोड्यूस करते हैं। ये दोनों अपना टाइम पास करने के लिए एक दूसरे से बात करते हैं। जेनिफर यहाँ गाय से पूछती है कि क्या तुम्हारे पास पानी है? तब गाय इससे कहता है कि हाँ, मेरे पास पानी के साथ साथ एक वाइन भी है, तो क्या तुम पानी लोगी या फिर वाइन? जेनिफर कहती है कि नहीं, मुझे सिर्फ पानी चाहिए। गाय से बॉटल लेकर जेनिफर पानी पीती है और जेनिफर अपनी बैग से कुछ कैंडीज निकाल कर गाय को देती है। ये दोनों यहाँ पर एक दूसरे से बात करते हैं। अब इन्हें लिफ्ट में फंसे 4 घंटे से भी ज्यादा का समय हो चुका था। लिफ्ट के अंदर ही जेनिफर को काफी ज्यादा तेजी से पी आता है, लेकिन जेनिफर लिफ्ट में फंसी थी और इसके सामने एक अनजान आदमी था, जिसकी वजह से जेनिफर अपनी परेशानी उस आदमी को बताने में काफी ज्यादा शर्मिंदगी महसूस कर रही थी। लेकिन गाय जब जेनिफर को इस हालत में देखता है तब ये लिफ्ट के कॉर्नर में खड़ा होकर अपनी आंख और कान बंद कर लेता है, जिसके बाद जेनिफर एक थर्मस में पी करने लगती है। पी करने के बाद जेनिफर को काफी ज्यादा राहत मिलता है। लिफ्ट के अंदर बैठे बैठे ये दोनों काफी ज्यादा बोर हो रहे थे, इसलिए ये दोनों यहाँ पर कुछ गेम खेलते हैं। गेम खेलते खेलते ये दोनों अपने पर्सनल लाइफ के बारे में एक दूसरे से बात करने लगते हैं। जेनिफर यहाँ बताती है कि वो आज की रात फ्लाइट से न्यूयॉर्क जाने वाली थी, क्योंकि वो अपने एक्स फियांसे को सरप्राइज देना चाहती थी, लेकिन वो यहाँ पर फंस गई और वो ऐसा नहीं कर पाई। गाय अपने पास मौजूद वाइन की बोतल खोलता है और लिफ्ट के अंदर बैठकर ये दोनों एक दूसरे के साथ ही ड्रिंक करते हैं। इन्हें लिफ्ट में फंसे अब 5 घंटे से भी ज्यादा का समय बीत चुका था। ये दोनों एक दूसरे की ड्राइंग बनाते हैं। जेनिफर जब गाय को अपनी बनाई हुई ड्राइंग उसे दिखाती है तब उसकी ड्राइंग काफी ज्यादा फनी होती है, लेकिन जब गाय जेनिफर को अपनी बनाई हुई ड्राइंग उसे दिखाता है तब जेनिफर अपनी ड्राइंग देखकर काफी ज्यादा खुश होती है। जेनिफर उस ड्राइंग की फोटो लेती है क्योंकि वो इस फोटो को अपनी प्रोफाइल पर लगाना चाहती थी। ये दोनों अब अपने प्राइवेट लाइफ के बारे में एक दूसरे से बात करने लगते हैं, जहां जेनिफर गाय को अपने कॉलेज की लाइफ के बारे में बताने लगती है। जेनिफर बताती है कि जब ये कॉलेज में थी तब इसने अपने बॉयफ्रेंड के साथ मिलकर कॉलेज के लाइब्रेरी में ही मेकआउट कर लिया था। जेनिफर यहाँ गाय को और भी कई सारी अपनी पर्सनल चीजें बताती है और ये गाय से कहती है कि वो भी अपनी लाइफ में हुई ऐसी चीजों को उसे बता सकता है। गाय यहाँ पहले तो शर्माता है, लेकिन धीरे धीरे ये भी अपने बारे में बताने लगता है। गाय यहाँ जेनिफर को कई सारी चीजें बता देता है। एक दूसरे के बारे में कुछ बातें जानकर ये दोनों एक दूसरे के करीब आने लगते हैं। गाय यहाँ जेनिफर को किस करता है, जिसके बाद ये दोनों यहाँ पर काफी ज्यादा रोमांस भी करते हैं। इसके बाद गाय यहाँ जेनिफर से कहता है कि तुम काफी ज्यादा अच्छी हो और मैं तुम्हें पसंद करता हूँ, इसलिए मैं चाहता हूँ कि तुम मेरे साथ रहो। गाय की बात सुनकर जेनिफर उससे कहती है कि अभी कुछ समय पहले जो हम दोनों के बीच में हुआ था वो सिर्फ एक टाइम पास का जरिया था और ये उसे लेकर जरा भी सीरियस नहीं है, क्योंकि वो अब भी अपने एक्स फियांसे से ही प्यार करती है और वो उसी से मिलने न्यूयॉर्क जा रही थी, लेकिन गलती से वो यहाँ पर फंस गई। जेनिफर की बात सुनकर गाय जेनिफर को काफी ज्यादा कन्विंस करने की कोशिश करता है और कहता है कि मैं तुमसे काफी ज्यादा प्यार करता हूँ, इसलिए हम दोनों को एक दूसरे के साथ ही रहना चाहिए, क्योंकि आज हमारे साथ में जो भी हुआ ये सब मैंने तुम्हारे लिए ही किया है। गाय की बात सुनकर जेनिफर शॉक्ड हो जाती है। गाय जेनिफर से कहता है कि इनका लिफ्ट में मिलना और लिफ्ट में इतनी देर तक फंसे रहना ये कोई इत्तेफाक नहीं है, बल्कि ये इसका एक प्लान था। गाय यहाँ जेनिफर को ये भी बताता है कि वो यहाँ किसी ऑफिस में काम नहीं करता, बल्कि वो इस बिल्डिंग का सिक्योरिटी गार्ड है। ये सारी चीजें जानकर जेनिफर उससे कहती है कि आखिर तुमने मेरे साथ ऐसा क्यों किया। तब ये आदमी यहाँ गुस्से में आकर बोलता है कि मैंने कई बार तुमसे बात करने की कोशिश की, लेकिन तुमने मुझे हर बार ही इग्नोर किया, इसलिए मैंने भी तुम्हारा पीछा नहीं छोड़ा और मैं तुम्हें हर बार कैमरे में देखता ही रहता था कि तुम कब क्या करती हो, इसलिए मुझे तुम्हारे बारे में पता था कि तुम कब ऑफिस में आती हो और कब ऑफिस से जाती हो। ये आदमी जेनिफर को कुछ वीडियो फुटेज इसे दिखाता है। इसके बाद ये आदमी अपनी जेब से चाबी निकालता है और उस चाबी से लिफ्ट को चालू करता है। जैसे ही लिफ्ट चालू होती है वैसे ही जेनिफर यहाँ गुस्से से इसके ऊपर चिल्लाती है और कहती है कि तुमने मेरे साथ में जो भी किया है उसके लिए मैं तुम्हें छोड़ूंगी नहीं और मैं पुलिस बुलाकर तुम्हें जेल भेजकर रहूंगी। जेनिफर की बात सुनकर गाय गुस्से में आ जाता है और दोबारा से लिफ्ट को बंद कर देता है। जेनिफर उस लिफ्ट को चालू करने जाती है, लेकिन गाय इसे ऐसा करने से रोकता है। इन दोनों के बीच यहाँ पर फाइट सीन क्रिएट होता है।
और जेनिफर का पैर लिफ्ट में लगी चाबी पर लगता है, जिसकी वजह से वो चाबी टूट जाती है। जेनिफर अपने जूते से गाय के चेहरे पर हिट करती है, जिसकी वजह से गाय नीचे गिर जाता है। गाय की हालत देखकर जेनिफर को लगता है कि उसने इसे मार दिया और जब जेनिफर गाय को देखने उसके पास जाती है तब गाय जेनिफर का सिर एलिवेटर के फर्श पर हिट कर देता है, जिसकी वजह से ये दोनों बेहोश हो जाते हैं। लिफ्ट की चाबी टूट चुकी थी, इसलिए ये दोनों अब सच में यहाँ पर फंस जाते हैं। इन दोनों को जब होश आता है तब गाय का व्यवहार पागलों की तरह का होता है और ये जेनिफर पर काफी ज्यादा चिल्लाता है। जेनिफर ने जो गिफ्ट अपने फियांसे के लिए ली थी उसे गाय खोलता है और उसमें से शर्ट निकालकर उसे पहनता है। यहाँ पर जेनिफर गाय से काफी ज्यादा डरी हुई थी। कुछ समय बाद गाय लिफ्ट के अंदर मौजूद इमरजेंसी पैनल को खोल देता है। गाय जेनिफर से कहता है कि मैं ऊपर जा रहा हूँ और मैं बाहर जाकर तुम्हारे लिए लिफ्ट का दरवाजा खोल दूंगा, जिसकी वजह से तुम लिफ्ट से बाहर आ जाओगी। लेकिन जेनिफर कहती है कि नहीं, पहले मैं ऊपर जाऊंगी क्योंकि मेरा वजन तुमसे कम है, इसलिए मैं ऊपर जाकर तुम्हें भी ऊपर खींच लूंगी और हम दोनों एक साथ में यहाँ से निकल जाएंगे। जिसके बाद गाय जेनिफर की बात मान लेता है और ये इसे अपने कंधों पर बिठाकर उसे लिफ्ट के ऊपर छोड़ देता है। जेनिफर जब लिफ्ट के ऊपर आती है तब गाय इससे कहता है कि तुम मुझे अब ऊपर जल्दी से खींच लो, लेकिन जेनिफर ऐसा नहीं करती क्योंकि जेनिफर गाय के ऊपर काफी ज्यादा गुस्सा थी और ये गाय को उंगली दिखाकर यहाँ से चली जाती है। ये देखकर गाय जेनिफर पर खूब चिल्लाता है। अब जेनिफर लिफ्ट में बने सीढ़ियों पर चढ़कर दरवाजे की ओर जाने लगती है, लेकिन गाय भी किसी तरह से लिफ्ट के बाहर आ जाता है। जेनिफर किसी तरह से लिफ्ट का दरवाजा खोलकर वहाँ पर चिल्लाती है, लेकिन गाय यहाँ पर आ चुका था और वो जेनिफर को पकड़कर नीचे कूद जाता है, जिसकी वजह से ये दोनों फिर से उसी लिफ्ट में आकर गिरते हैं और बेहोश हो जाते हैं। जेनिफर को जब होश आता है तब ये लिफ्ट के अंदर कुछ चीजों को जलाती है और लिफ्ट में धुआं करती है ताकि लिफ्ट में मौजूद फायर सिस्टम इस धुएं को सेंस करके फायर डिपार्टमेंट को मैसेज दे सके, क्योंकि इस बिल्डिंग का फायर अलार्म फायर डिपार्टमेंट से कनेक्टेड था। जेनिफर ये सब कर ही रही थी कि तभी गाय को होश आने लगता है, लेकिन जेनिफर इसे मारकर इसके हाथ और पैर को कपड़ों से बांध देती है। जेनिफर अपने साथ हुई सभी चीजों को अपने फोन में रिकॉर्ड करती है और ये गाय को भी अपनी गलती मानने के लिए कहती है ताकि जब ये यहाँ से बाहर जाए तब जेनिफर को कोर्ट का चक्कर लगाना न पड़े। गाय पहले तो अपनी गलती नहीं मानता, लेकिन जेनिफर इससे कहती है कि तुम अपनी गलती मान लो वरना मैं तुम्हें काफी ज्यादा टॉर्चर करने वाली हूँ। जेनिफर की बात सुनकर गाय अपनी गलती मानने के लिए तैयार हो जाता है और जेनिफर इसे अपने फोन में रिकॉर्ड कर लेती है। गाय यहाँ जेनिफर को बताता है कि मेरा असली नाम जॉन डिकन्स है। कुछ साल पहले मैं शराब पीकर गाड़ी चला रहा था और उस समय मेरा एक्सीडेंट हो गया, जिसकी वजह से मुझे जेल में जाना पड़ा था। गाय कहता है कि पुलिस के पास मेरा रिकॉर्ड मौजूद था, इसी वजह से मुझे कोई अच्छी जॉब नहीं मिल रही थी, लेकिन कुछ समय बाद मुझे इस बिल्डिंग में सिक्योरिटी गार्ड का काम मिला और मैं यही करने लगा। इसके बाद हमें एक आदमी को दिखाया जाता है जो कि इसी बिल्डिंग में सिक्योरिटी गार्ड का काम करता था। इस आदमी का नाम एडी होता है। एडी यहाँ अपनी गर्लफ्रेंड को छत पर घुमाने के लिए लेकर आया था। एडी जब सीसीटीवी कैमरे में देखता है तब इसे लिफ्ट में दो लोग फंसे हुए दिखते हैं। एडी स्पीकर की मदद से लिफ्ट के अंदर बात करने की कोशिश करता है। फाइनली लिफ्ट के अंदर से जेनिफर इससे बात करती है। एडी जब लिफ्ट का दरवाजा खोलता है तब ये उसे पूरा नहीं खोल पाता और एडी इसकी दूसरी चाबी लेने जाता है। एडी जब यहाँ से जाता है तब गाय जेनिफर के ऊपर हमला करके उसे बेहोश कर देता है। एडी जब लिफ्ट की चाबी लेकर आता है तब ये उस चाबी को लिफ्ट के अंदर फेंक कर कहता है कि चाबी से लिफ्ट ऑन करके दरवाजे को खोल दो, लेकिन अंदर से आवाज आती है कि मुझे हेल्प चाहिए। एडी जब लिफ्ट के अंदर देखता है तब यहाँ गाय उसे कसकर पकड़ लेता है और लिफ्ट को चालू कर देता है। लिफ्ट को चालू होने से एडी का शरीर दो टुकड़ों में कट जाता है और एडी मारा जाता है। गाय जेनिफर को बेहोश करके उसे एक कार की डिग्गी में रखता है और लिफ्ट में वापस आकर एडी की बॉडी को छुपाता है। गाय वॉशरूम में आकर अपने ऊपर लगे ब्लड को साफ करके सिक्योरिटी गार्ड का नया ड्रेस पहनता है। गाय उन सभी सीसीटीवी फुटेज को डिलीट कर ही रहा था कि तभी एडी की गर्लफ्रेंड यहाँ आती है, जिसे देखकर गाय डर सा जाता है। ये लड़की गाय से पूछती है कि क्या तुमने एडी को कहीं पर देखा है? तब गाय इससे कहता है कि वो तो कब का यहाँ से चला गया। ये सुनकर ये लड़की भी सोचती है कि हो सकता है कि एडी सच में यहाँ से चला गया हो। ये सोचकर ये लड़की भी यहाँ से जाने लगती है, लेकिन तभी गाय इस पर पीछे से हमला करके इसे भी मार देता है। गाय अब अपनी कार लेकर बिल्डिंग से निकल जाता है और अपनी कार को एक सुनसान जगह पर लेकर आता है। गाय एक डस्टबिन में फ्यूल गिराता है ताकि वो जेनिफर को इसमें डालकर उसे जलाकर मार सके। गाय जेनिफर का सामान डस्टबिन में डाल ही रहा था कि तभी जेनिफर को होश आता है और ये गाय को फ्यूल बॉटल से मारती है, जिसकी वजह से गाय नीचे गिर जाता है। जेनिफर गाय की कार लेकर यहाँ से भागती है और गाय चिल्लाता ही रहता है। जेनिफर कुछ दूर जाकर उस कार को रिवर्स करती है और गाय को उस कार से हिट कर देती है, जिसकी वजह से गाय उसी डस्टबिन में जाकर गिरता है जिसमें उसने फ्यूल डाला था। गाय के शरीर में कोई नुकीली चीज घुस गई थी, जिसकी वजह से ये यहाँ से उठ नहीं पाता और जेनिफर इसके पास आकर सिगार जलाकर स्मोक करती है और उस सिगार को डस्टबिन में फेंक देती है, जिसकी वजह से डस्टबिन में आग लग जाती है और गाय मारा जाता है। गाय को मारकर जेनिफर को काफी ज्यादा अच्छा फील हो रहा था और ये यहाँ से चली जाती है। इसी के साथ में ये मूवी यहीं पर खत्म हो जाती है। Thanks for watching guys.